दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में इंजीनियरों के लिए सुनहरा मौका, इक्कीस हजार पदों पर बम्पर वैकेंसी। जी हां, बिहार के ग्रामीण कार्य विभाग में इक्कीस हजार नियुक्ति करने की तैयारी चल रही है। विभाग को दो महीने में करीब एक हजार इंजीनियर मिल जाएंगे। इसमें जूनियर और असिस्टेंट इंजीनियर शामिल है। साथ ही यूडीसी, एलडीसी स्टोर पर लैब टेक्नीशियन और अन्य के लिए करीब बीस हजार पद सृजन कर बहाली की तैयारी की जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार करीब नौ हजार स्थायी और करीब ग्यारह हजार अस्थायी बहाली होगी। विभाग में चीफ इंजीनियर, सुपरिटेंडेंट इंजीनियर और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए भी अतिरिक्त पदों का सृजन करने की तैयारी है। बहुत जल्द सरकार की मंजूरी के बाद बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। अगली बड़ी खबर, अगले महीने आएगी बीपीएससी की नई वैकेंसी। सड़सठवीं संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी में जुटा आयोग। जी हां, बीपीएससी अगले माह सड़सठवीं संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा का विज्ञापन निकालेगा। इसके लिए नगर निगम में कार्यपालक अधिकारी के पदों के एक सौ दस रिक्तियां आयोग को प्राप्त हो चुकी है। अन्य विभागों से भी इस माह के अंत तक रिक्तियों के आ जाने की संभावना है। उसके बाद आयोग इसका विज्ञापन निकालने की प्रक्रिया शुरू करेगा और 15 अगस्त के बाद विज्ञापन निकल जाएगा। आपको बता दें कि इन दिनों बीपीएससी 28 जुलाई से शुरू होने वाले छियासठवीं संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी में जुटा है। उनतीस जुलाई से शुरू होने वाली यह परीक्षा पटना में ही होगी। इसमें लगभग सतासी सौ अभ्यर्थी शामिल होंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ से पशुओं की मौत होने पर पैंतीस हजार रुपये मुआवजा देगी सरकार, पशुपालन मंत्री का बड़ा ऐलान। जी हां, बिहार सरकार के पशुपालन मंत्री मुकेश सहनी ने कहा है कि बाढ़ के कारण पशुओं की मौत होने पर पैंतीस हजार का अनुदान दिया जाएगा। इसके तहत प्रत्येक परिवार को तीन पशुओं के लिए अनुदान की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि दूध व्यवसाय को बढ़ाने के लिए प्रत्येक गाँव में दूध जाँच मशीन, दूध उत्पादकों का बीमा, पशुओं का बीमा एवं पशु खरीद के लिए ऋण मुहैया कराने के लिए योजना बनाई जाएगी, जबकि पशु आहार पर अनुदान देने के लिए कार्य योजना कॉम्पेंट के माध्यम से तैयार करने का निर्देश दिया गया है। राज्य में बिजली उपभोक्ताओं के लिए जरूरी खबर, पहले करना होगा यह काम, फिर इस्तेमाल कर पाएंगे लाइट। जी हां, बिजली चोरी रोकने के लिए बिहार में विभाग ने एक अभियान छेड़ा है। अभियान के तहत बिजली विभाग ने घर घर अब स्मार्ट मीटर लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है।
स्मार्ट मीटर लगाने से विभाग समेत उपभोक्ताओं को भी काफ़ी फायदे होंगे। स्मार्ट मीटर लगने के बाद उपभोक्ता को बिजली बिल के झंझट से छुटकारा मिल जाएगा। मोबाइल की तरह रिचार्ज होने वाले इन मीटरों में जितने का रिचार्ज कराएंगे उतने ही बिजली खर्च पाएंगे। आपको बता दें कि स्मार्ट मीटर के बाद बिजली चालू करने के लिए दर तय कर दिए गए हैं। इसके लिए उपभोक्ताओं को कम से कम पाँच रुपये का रिचार्ज कराना होगा, इसके बाद ही बिजली चालू होगी। मोबाइल सेस से ही रिचार्ज होगा। वहीं अलग अलग जगहों पर रिचार्ज सेंटर भी खोला जाएगा। राज्य के कॉलेजों में अंग्रेजी अब जरूरी नहीं, इंजीनियरिंग की पढ़ाई हिंदी सहित ग्यारह भाषाओं में इसी सत्र से शुरू होगी, सुशील मोदी ने दी जानकारी। देश के आठ राज्यों के चौदह इंजीनियरिंग कॉलेजों में पहली बार हिंदी, बांग्ला, मराठी सहित ग्यारह भारतीय भाषाओं में पढ़ाई इसी शैक्षणिक सत्र से शुरू होगी। भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने इसके लिए अनुमति दे दी है। इस फैसले से बिहार के ऐसे छात्रों को भी इंजीनियर बनने का मौका मिलेगा जो अंग्रेजी अच्छी से नहीं होने से निराश होते थे। यह दावा भाजपा के राज्यसभा सदस्य सुशील मोदी ने किया है। इस फैसले का बड़ा फायदा बिहार, उत्तर प्रदेश सहित तमाम राज्यों में ग्रामीण इलाकों के छात्र छात्राओं को होगा, जिनके लिए अंग्रेजी की शिक्षा हासिल करना अभी आसान नहीं है। बड़ी खबर, पटना में साइकिल रैली निकालने पर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा समेत एक सौ चौवन पर एफआईआर। जी हां, गांधी मैदान इलाके में बिना अनुमति के साइकिल रैली निकालने के मामले में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा व अन्य नेताओं के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करा दी गई है। यह मामला जिला प्रशासन के मजिस्ट्रेट ने दर्ज कराया है। इसमें उन्होंने मदन मोहन झा व प्रेमचंद्र समेत एक सौ चौवन अज्ञात के खिलाफ बिना अनुमति के रैली निकालने का आरोप लगाया है। खबर, उत्तर बिहार में बारिश से नदियों की थम नहीं रही है उफान, स्थिति हो रही है गंभीर। मुजफ्फरपुर में डूबने से तीन की मौत। जी हां, उत्तर बिहार में बीते 24 घंटे में हुई बारिश के कारण सभी प्रमुख नदियों के जलस्तर में फिर से वृद्धि होने लगी है। गंडक और बूढ़ी गंडक में पानी बढ़ने से पूर्वी चंपारण के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों की समस्या बढ़ गई है। इधर समस्तीपुर में बागमती, बूढ़ी गंडक और करे का पानी बिथान सहित पाँच प्रखंडों में यथावत है। फिलहाल नदियों का जलस्तर सामान्य है। समस्तीपुर में बूढ़ी गंडक का जलस्तर जहां घट रही है, वहीं गंगा के जलस्तर में वृद्धि होने लगी है। लेकिन जल्द ही पहाड़ी समेत अन्य नदियों में जलस्तर बढ़ने की आशंका जताई जा रही है। आपको बता दें कि बागमती में उफान के कारण मुजफ्फरपुर के ग्रामीण इलाकों में बाढ़ की स्थिति एक बार फिर गंभीर हो गई है और आई कटरा और गाय घाट के नए इलाकों में पानी फैलने लगा है। तो वहीं मोतिहारी की सिकराना नदी के जलस्तर में कमी आने के बाद कटाव का खतरा तेज हो गया है। सिकराना नदी के धार से सुगौली प्रखंड के भेड़िहारी गांव पर कटाव का खतरा बढ़ गया है। इधर मधुबनी में नदियों के जलस्तर में लगातार कमी आ रही है। कमला, कोसी और धोस नदी खतरे के निशान से नीचे चली गई है। साथ ही दरभंगा के बेनीपुर और बिरौल प्रखंड में बाढ़ की स्थिति अब भी गंभीर बनी हुई है। कमला बलान और जीवछ नदियों के जलस्तर में बढ़ोतरी होने से दोनों प्रखंडों के एक दर्जन से अधिक पंचायतों में बाढ़ का पानी फैल गया है। इससे करीब पचास हजार लोग प्रभावित हैं। बिहार में फिर सक्रिय हुआ मानसून, पटना समेत कई जिलों में झमाझम बारिश, बारिश को लेकर अलर्ट जारी। जी हां, मौसम एक बार फिर करवट ले रहा है। बिहार में मानसून सक्रिय हो गया है। बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवा का प्रभाव बढ़ने से बारिश शुरू हो गई है। उत्तर बिहार के अधिकतर इलाकों में बारिश हुई है, हालांकि कहीं पर यह अधिक तो कहीं रिमझिम होकर बरसी है। राजधानी पटना में भी कल बारिश ने दस्तक दे दी है। मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण पश्चिम मानसून अधिक सक्रियता दिख रहा है। अगले दो दिनों तक भारी बारिश की उम्मीद है। तीन दिन तक मौसम का यह मिजाज बना रह सकता है। बड़ी खबर, पूर्व मंत्री मेवालाल चौधरी को मृत घोषित कर चार्जशीट दाखिल करने की तैयारी, एक्शन में बिहार पुलिस। जी हां, बिहार कृषि विश्वविद्यालय में हुए नियुक्त घोटाले को लेकर भागलपुर पुलिस एक बार फिर से एक्शन में आ गई है। बिहार सरकार के पूर्व शिक्षा मंत्री और दिवंगत नेता मेवालाल चौधरी को मृत घोषित कर चार्जशीट दाखिल करने की तैयारी की जा रही है। असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति में घोटाले को लेकर भागलपुर पुलिस की ओर से सरकार और संबंधित अधिकारियों को पत्र भेजा गया है। पिछले डेढ़ साल से पेंडिंग पड़े अभियोजन की स्वीकृति के बाद भागलपुर की पुलिस एक्शन में आ गई है। नियुक्ति घोटाले को लेकर पुलिस ने बिहार सरकार, सचिवालय और पुलिस मुख्यालय से पत्राचार करना एक बार फिर से शुरू कर दिया है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार भागलपुर पुलिस नियुक्ति घोटाले के मुख्य आरोपी रहे बिहार सरकार के पूर्व शिक्षा मंत्री मेवालाल चौधरी को मृत दिखाते हुए चार्जशीट दाखिल कर सकती है। अगली बड़ी खबर, आरसीपी सिंह छोड़ेंगे जेडीयू अध्यक्ष की कुर्सी, प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक में हो गया साफ, बोले किसी मजबूत साथी को देंगे जिम्मेदारी। जी हां, केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह जल्द ही अध्यक्ष की कुर्सी छोड़ देंगे। पार्टी के प्रदेश पदाधिकारियों की अहम बैठक में इस बात के स्पष्ट संकेत मिले हैं। दरअसल आरसीपी सिंह के इस बैठक में वर्चुअल मोड में दिल्ली से जुड़े थे। इस बैठक के दौरान नीतीश कुमार ने कई बार उपेंद्र कुशवाहा की चर्चा की। उपेंद्र कुशवाहा जिस तरह बिहार दौरे पर निकले हैं, उसकी चर्चा करते हुए नीतीश कुमार ने उनके काम को सराहा है। नीतीश कुमार की तरफ से कुशवाहा के निकलने यह शब्द इस बात का संकेत दिए हैं कि आगे उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। केंद्र में आरसीपी सिंह के मंत्री बनने के बाद लगातार जेडीयू के अंदर खाने से यह खबरें आ रही है कि आरसीपी सिंह की जगह उन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जा सकता है। अगली बड़ी खबर, चिराग पासवान ने नीतीश कुमार को दिया झटका, जेडीयू के कई नेताओं ने थामा एलजेपी का दामन। लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह जमुई सांसद चिराग पासवान में आस्था व्यक्त करते हुए जदयू के कई नेताओं ने उनकी पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने इन नेताओं को रविवार को सदस्यता दिलाई। चिराग पासवान ने पार्टी की सदस्यता ग्रहण करने पर नेताओं को बधाई दी है। कहा कि लोजपा के प्रति लोगों की आस्था बढ़ी है। आशीर्वाद यात्रा के दौरान भी विभिन्न जिलों में लोगों का अपार जन समर्थन मिल रहा है। प्रदेश प्रवक्ता राजेश भट्ट ने बताया कि रविवार को लोजपा का दामन थामने वाले नेताओं में जदयू के पूर्व प्रदेश प्रवक्ता नवल शर्मा प्रमुख है। उनके साथ जदयू नेता अभिषेक सिंह, अमन कुमार भी पार्टी में शामिल हुए हैं। इसके अलावा रालोसपा के कुछ नेताओं ने भी सदस्यता ग्रहण की है। बिहार में फिर से बढ़ रही है कोरोना की रफ्तार, सीएम नीतीश कुमार को करनी पड़ी लोगों से अपील। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार जरूर कम है, लेकिन कोरोना खत्म नहीं हुआ है। आलम यह है कि राज्य में रोजाना सत्तर से ज्यादा मरीजों में संक्रमण की पुष्टि हो रही है और कई जिलों में अभी भी खतरे से बाहर नहीं निकल सके हैं। पिछले 24 घंटे में आंकड़ों पर गौर करें तो राज्य में उन्यासी मरीजों में संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिसमें सबसे ज़्यादा खगड़िया में 9 मरीज संक्रमित मिले हैं। वहीं भोजपुर में चार, बेगूसराय में तीन, किशनगंज में चार, नालंदा में पाँच, मुजफ्फरपुर में चार, सुपौल में तीन, साथ ही बाकी और जिलों में एक और दो मरीज मिले हैं। राज्य में 24 घंटे में 105 मरीज कोरोना से हुई हैं। वहीं रिकवरी रेट अभी भी अंठानवे दशमलव संतानवे प्रतिशत पर है। आपको बता दें कि कोरोना को लेकर जहां लोगों में डर खत्म हो गया है और लोग पूरी तरह से लापरवाह दिख रहे हैं, वहीं कई राज्यों में खतरनाक डेल्टा प्लस वेरिएंट लोगों को अपनी चपेट में ले रहा है। तीसरी लहर से पहले सीएम नीतीश कुमार ने भी इसे गंभीरता से लेते हुए स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को राज्य में रोजाना कम से कम दो लाख लोगों का कोरोना जांच करने के लिए कहा है। नीतीश ने कहा कि अधिक से अधिक लोगों की जांच होने से संक्रमित का पता चलेगा और इससे कोरोना के फैलाव को प्रभावी तरीके से रोका जा सकेगा। सीएम ने आम लोगों से मास्क का प्रयोग करने, आपस में दूरी बनाकर रखने और हाथ को धोते रहने की अपील भी की है। सीएम ने कहा कि इससे कोरोना का फैलाव कम होगा और हम सुरक्षित रहेंगे। बड़ी खबर, रेलवे की ग्रुप डी परीक्षा नौकरी की लड़ाई ट्विटर पर टॉप ट्रेंड में छाई। जी हां, रेलवे की ग्रुप डी परीक्षा में फॉर्म निरस्त करने की खामियों पर विरोध बढ़ता ही जा रहा है। रेलवे रिक्रूटमेंट सेल यानी कि आरआरसी के रुख से नाराज करीब साढ़े चार लाख छात्रों ने सोशल मीडिया पर मुहिम छेड़ दी है। नौकरी की यह लड़ाई रविवार को ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बनकर छाई रही। आरआरसी की ओर से अभ्यर्थियों का फॉर्म रिजेक्ट करने का मुद्दा रविवार सुबह 10 बजे से ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा। महज आधे घंटे में पैंसठ हजार से अधिक लोगों ने ट्वीट करके छात्रों का समर्थन किया। शाम छह बजे तक छह लाख उनतीस हजार ट्वीट के साथ यह मुद्दा टॉप ट्रेंड करता रहा। आरआरसी की ग्रुप डी परीक्षा के लिए एक करोड़ पंद्रह लाख अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आवेदन किया था। आरआरसी ने पाँच लाख ग्यारह हजार छात्रों के आवेदन इनवैलिड फोटो और हस्ताक्षर के कारण निरस्त कर दिए। प्रभावित छात्रों ने ट्वीट और मेल किया तो आरआरसी ने सॉफ्टवेयर की गलती मानते हुए निरस्त फॉर्म फिर जमा करने को कहा। इस बार चौवालीस हजार चार सौ बाईस आवेदन मंजूर कर लिए गए, बचे साढ़े चार लाख आवेदन रिजेक्ट ही माने गए। आपको बता दें कि ग्रुप डी की परीक्षा के लिए जो फोटो और हस्ताक्षर को सॉफ्टवेयर ने इनवैलिड माना, वही एनटीपीसी परीक्षा में मान्य हो गए। ऐसे में साढ़े चार लाख छात्रों का भविष्य अधर में लटका तो उन्होंने इस लड़ाई को आगे बढ़ाया।
बड़ी खबर, केंद्र सरकार ने बढ़ाया मुजफ्फरपुर स्मार्ट सिटी का दायरा, नए इलाके भी अब किए जाएंगे शामिल। जी हां, केंद्र सरकार ने मुजफ्फरपुर स्मार्ट सिटी का दायरा ग्यारह सौ बहत्तर एकड़ से बढ़ाकर बाईस सौ सतहत्तर एकड़ करने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। यानी स्मार्ट सिटी एरिया में अब मिठनपुरा, कमलबाग चौक, यूनिवर्सिटी, छाता चौक और बरैया बस स्टैंड का इलाका शामिल हो गया है। करीब तीन महीने पहले नगर विकास एवं आवास विभाग ने केंद्र सरकार को इसका प्रस्ताव भेजा था। और अंत की बड़ी खबर, बिहार के लोगों के लिए नेपाल जाना होगा और पहले से भी ज़्यादा आसान, ट्रेन के लिए स्पीड ट्रायल सफल। जी हां, भारत एवं नेपाल के बीच रेल संपर्क सेवा और बेहतर होगी। पूर्व मध्य रेल हाजीपुर में पड़ने वाले समस्तीपुर रेल मंडल के जयनगर से नेपाल के कुर्था के बीच ट्रेन के लिए स्पीड ट्रायल सफल रहा। इस पहल से बिहार के लोगों के लिए नेपाल की राह और आसान हो जाएगी। आपको बता दें कि समस्तीपुर मंडल के जयनगर और नेपाल के कुर्था के बीच चौंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर लंबे नव अमान परिवर्तन रेलखंड पर रविवार को लोकोमोटिव से 110 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से सफलतापूर्वक स्पीड ट्रायल किया गया। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि साढ़े चार लाख ग्रुप डी के छात्रों का फॉर्म रिजेक्ट होने के कारण उनके भविष्य को देखते हुए सरकार को उनके लिए क्या कदम उठानी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।